नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में। सबका सवाल यही है कि बाजार क्यों गिर गई। न्यूज़ तो आप सभी को पता ही होगी और एक इवेंट क्या बड़ा खेल कर सकता है बाजार में वो आपने आज देख लिया। आरबीआई की तरफ से एक बड़ा इंपॉर्टेंट कदम उठाया गया, 40 बेसिस पॉइंट उन्होंने बढ़ा दिया REPO RATE में और कैश रिजर्व रेशियो जो कि बैंकों के लिए एप्लीकेबल होता है इसको बढ़ा दिया 50 बेसिस पॉइंट से। 50 बेसिस पॉइंट्स का मतलब ये होता है कि आधा परसेंट, ठीक है, आप समझ गए होंगे। तो 40 बेसिस पॉइंट का मतलब होगा 0.4%, समझ गए आप। थोड़ा सा मैं आपको समझा देता हूँ, REPO RATE आपको नहीं पता तो वीडियो अवेलेबल है, जाकर के देख लेना। REPO RATE, reverse REPO RATE वहाँ पर मैंने आपको समझाया है। कैश रिजर्व रेशियो एकदम आसान भाषा में ऐसे समझ लीजिए, बैंकों के लिए एप्लीकेबल होता है कि लेट से कि बैंक में आपने सौ रुपये जमा किया, अब आरबीआई एक लिमिट सेट करती है, आप सौ का सौ लोन नहीं बांट सकते हो। आरबीआई कह देगी कि आप अस्सी रुपये लोन बांटिए, बीस रुपये रिजर्व रखिए इमरजेंसी सिचुएशन के लिए, इसी को कैश रिजर्व रेशियो कहते हैं। आप इसके बारे में और अधिक जानकारी लेकर के पढ़ाई कर सकते हो अगर आप जानना चाहते हो तो। अब बैंकों के लिए ये अच्छी न्यूज़ है या बुरी न्यूज़, इसको मैं थोड़ा सा आपको नॉर्मल टर्म्स में अगर समझाऊं तो शॉर्ट टर्म के लिए बिल्कुल ही एक नेगेटिव न्यूज़ हो जाती है, क्योंकि बैंकों को अब एक्स्ट्रा कैश अपने पास रखना पड़ेगा जिस पे वो कोई भी रिटर्न, बड़ा रिटर्न जिसको कहते हैं, मतलब एक मार्जिन वाला रिटर्न नहीं जनरेट कर सकते। अब ये चीज़ बैंकों के लिए शॉर्ट टर्म में बिल्कुल अच्छी होती नहीं और इसी कारण बाज़ार जो है वो फिसल गई। दूसरी चीज़, REPO RATE से क्या चेंज आएगा बाज़ार में, मैं आपको ये भी आसान भाषा में समझाता हूँ। मैंने बहुत बार आपसे इसके बारे में बात भी की है। लिक्विडिटी ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म होता है, मतलब कि पैसे की तरलता। दूसरे भाषा में अगर आपको समझाना चाहूँ, जब रेट कम होगा तो लोग क्या करेंगे, लोग बैंक में पैसा रखने के बजाय मार्केट में लगाएंगे। और यही चीज़ होती है जब रेट बढ़ जाता है तो बैंकों को भी अपना इंटरेस्ट रेट बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। जब आपकी ब्याज महंगी हो जाएगी, ब्याज जब महंगी हो जाएगी तो आप बैंक में पैसा रखना प्रेफर करोगे क्योंकि आपको ज़्यादा पैसा मिला। अब ये थोड़ा सा लिक्विडिटी इशू क्रिएट करता है मार्केट में। और शक्तिकांत दास जी ने भी ये बात बोली, अस्सी हज़ार करोड़ शायद पचासी हज़ार करोड़ की लिक्विडिटी पे असर पड़ेगा, ठीक है। अब ये छोटा नंबर है नहीं और इसी कारण बाज़ार फिसल गई। इससे हमारा आपको क्या फ़ायदा होगा वो मैं समझा देता हूँ। देखिए, महंगाई से हमको थोड़ी सी निजात मिलेगी, कम से कम आ, कल से तो नहीं दिखाई देगा ये चीज़ कि हमें महंगाई से छुट्टी मिल गई, लेकिन धीरे धीरे बहुत ही सटल तरीके से हमको इसका असर देखने को मिलता है। ये हो गई नॉर्मल न्यूज़ की बात जो मैंने कवर कर दी। और आपको भी बता देता हूँ कि जब भी कोई इवेंट होने वाला होता है उससे पहले क्या वहाँ से आउटकम आएगा, इसकी सुगबुगाहट बाज़ार को पहले से होती है और इसीलिए बाज़ार उसी तरफ का डायरेक्शन चूज़ करना प्रेफर करती है। और जब बाज़ार ऐसा नहीं करती है तो बहुत अचानक से सडन मूव्स आ जाते हैं। खैर, आपने जान लिया कि बाज़ार क्यों गिरी, क्योंकि लिक्विडिटी का इशू आएगा बाज़ार में और वही है बाज़ार के लिए ये शॉर्ट टर्म के लिए बिल्कुल ही नेगेटिव न्यूज़ मानी जाती है। और क्योंकि महंगाई जो है वो बहुत सारे स्टॉक्स को चोट देती है, तो इस न्यूज़ को आप बिल्कुल फ्लैट टू नेगेटिव मान सकते हो। कुछ लोग तो इसको पॉजिटिव भी मानते हैं कि महंगाई अंडर कंट्रोल होगी तो बहुत सारे स्टॉक्स परफॉर्म करेंगे और फिर निफ्टी के लिए ये सपोर्ट का काम करेगी, ठीक है। ये हो गई नॉर्मल सिनेरियो की बात।
अब हम अपनी बात कर लेते हैं, न्यूज़ के इतर क्या चल रहा है। आपको याद हो जब पिछली बार बाज़ार बंद हुई थी, मैं बहुत ज़्यादा टेक्निकली बुलिश हो गया था। यहाँ पर आपको बातें मैंने समझाई भी थी। उसके बाद ग्लोबल मार्केट से हमारे लिए नेगेटिव संकेत थे, फिर अगले दिन हमारे लिए पॉजिटिव संकेत हो गए और इन दोनों चीज़ों को मिल करके मेरा जो बायस था वो पॉजिटिव हो गया था और सारी गणित मेरी फेल हो गई। और एग्जैक्टली बाज़ार ने जो किया ना, वो हमको हमेशा सबक देती रहती बाज़ार, सीखते चलो, क्योंकि यहाँ पर आप सिर्फ टेक्निकल चीज़ों को देख रहे हो। मुझे नहीं पता था कि न्यूज़ इतना बड़ा कारनामा करके दिखाएगी दिखाएगी और मुझे जो उम्मीद थी कि जो REPO RATE है वो 25 बेसिस पॉइंट से ही बढ़ाया जाएगा, लेकिन अनएक्सपेक्टेड चीज़ें होती रहती हैं और उसके लिए हमें तैयार भी रहना चाहिए बाज़ार में। तो जो मैंने पहले से मन बना करके रखा था, बाज़ार ने उस पर तो पानी फेर दिया, लेकिन क्या बाज़ार ने हमारे लेवल्स पे पानी फेरा, क्या बाज़ार ने निफ्टेडर सेटअप पे पानी फेरा, ये ज़रूर चेक करना चाहिए और आज तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक, तीन लेवल्स आपके सामने टकराए बाज़ार के दौरान, बाज़ार जब चल रही थी। पहला लेवल यहाँ पर था, ठीक, ये लेवल आप देख लीजिए, इसकी अहमियत आप जब इसको तोड़ रहे हो उसके बाद इसके ऊपर नहीं क्लोज कर पाए, फिर आपको पता चल गया। एक और ये लेवल था, यहाँ पर आप देख लीजिए, ये पॉइंट, ये पॉइंट और ये पॉइंट, बाज़ार ने इसको सम्मान दिया, नौ सौ पैंसठ का लेवल था, सत्रह नौ सौ पैंसठ। उसके बाद ये वाला लेवल, एक बार बाज़ार ने इसको तोड़ा, उसके बाद यहाँ पर समय बिताई, अप्रोच की तो अगले वाले लेवल को, लेकिन वो एक वीक ही बन गई, न्यूज़ वाला समय था जब ये न्यूज़ एग्जैक्टली आई मीडिया में, और उसके बाद बाज़ार वहाँ से गिरती ही चली गई। अब ये जो गिरावट है ये बड़ी तो है, और बड़ी का मतलब सच में बड़ी गिरावट है, क्योंकि दो परसेंट बाज़ार गिर जाए एक नॉर्मल सी वैल्यू पे, ये कम से कम मुझे तो डाइजेस्ट नहीं हुआ। ठीक है, ये न्यूज़ शॉर्ट टर्म के लिए चोट देने वाली तो है, लेकिन ऐसा ऐसी जो गिरावट बाज़ार ने दिखाई ना, वो वही है कि जो थोड़े से लॉन्ग बने हुए थे ना, उनको कटना पड़ा और लॉन्ग अनवाइंडिंग हुई। आई होप आप समझ गए होंगे। ये तो हो गई बात लेवल्स की। क्या ये लेवल्स आपकी मदद कर सकते थे? आज इन लेवल्स ने मेरी तो बहुत मदद की है। अब निफ्टेडर सेटअप की भी आपको बात बता देते हैं। तीन मिनट और दस मिनट की कैंडल पे पुट बाइंग की सलाह दी थी निफ्टेडर सेटअप ने। फिर से बता रहा हूँ, आपको सेटअप बनाना मैंने सिखाया है। बिना सेटअप के ट्रेड करोगे तो मैं फिर से कह रहा हूँ कि कुछ दिन आप तुक्का मार करके प्रॉफिट जनरेट कर सकते हो, लेकिन बिना रूल्स एंड रेगुलेशंस के आप कितने दिन बाजार में सर्वाइव कर पाओगे, इस पर आप खुद ही चेक, मतलब ये आपका काम है। अब उसको जाकर चेक करो कि कितने दिन आप तुक्का मार के, के काम चला लोगे। ठीक, अब देखिए यहीं पर आपको पुट बाइंग की सलाह मिल गई, ये सत्रह हज़ार की पुट है। उसके बाद रेट तो आज बहुत भयंकर तरीके से भागा, ऑफकोर्स बात है दो परसेंट बाज़ार गिरेगी तो कुछ भी हो सकता है। ठीक है, उसके बाद आप देख सकते हो आराम से आपको टारगेट मिला था, टीएसएल यहाँ पर हिट होता, उसके बाद फिर से जो लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं उनको मिलता, जो लोग लेवल्स पे ट्रेड किए उनको भी आज प्रॉफिट हुआ है। दस मिनट की भी कैंडल ने पुट बाइंग की ही सलाह दी थी। ठीक है, सोलह नौ सौ पचास, और यहाँ पर भी आप आसानी से टारगेट प्राप्त करते। बहुत ही आसान ट्रेड आज निफ्टेडर सेटअप ने दिया। अब देखिए जहाँ पर मैं गलत हो गया, मैं बिल्कुल एक्सेप्ट करता हूँ कि कल मैंने जो आपको सजेशन दिया था कि बाज़ार में पॉजिटिव बायस है, ग्लोबल मार्केट से अच्छे संकेत हैं, ठीक है, कम से कम अच्छे नहीं तो फ्लैट संकेत हैं, और जब टेक्निकली हम मजबूत हो गए हों और फ्लैट संकेत भी हमारे लिए पॉजिटिव ही माने जाते हैं। एफ I H की तरफ से भी उतनी बड़ी बिकवाली नहीं की गई थी, लेकिन जब एक इवेंट ऐसा आएगा हमारे सामने उस वक्त हमें गलत होने के लिए बिल्कुल तैयार होना चाहिए, और जब आप गलत हो या मैं गलत हूँ, वहाँ पर आपके लिए आपको जो बचाने आएगा वह है आपके सेटअप।
वो सेटअप आपसे क्या कहना चाहते हैं। मैंने आपको बार बार बोला है, आज फिर से ये चीज़ मैं रिपीट कर रहा हूँ, काफ़ी दिन बाद ये बात मैं रिपीट कर रहा हूँ कि बाज़ार में सेटअप आपको बता देगा इतनी सी कहानी जान करके कि इतना हो सकता है बाज़ार में या इतना बड़ा इवेंट हो सकता है। आपको पहले बता देगा आप पुट बाई करके चलो। हाँ, बहुत समय ऐसा आएगा कि बाज़ार हौच पौच करेगी और आपको उसमें फंसा देगी, स्टॉप लॉस आपको दे देगी। लेकिन फिर से वही बात रिपीट हो रही है कि बाईस ट्रेडिंग सेशन में दो ही दिन तो आपको प्रॉफिट जनरेट करना है, खासकर जब आप एफ एन ओ में ट्रेड कर रहे हो। बाकी बीस सेशन आप कॉस्ट पे रखिए खुद को, उससे अच्छा कुछ हो नहीं सकता। चलिए अब बात कर लेते हैं इंडेक्सेस की। इंडेक्सेस में ऑफकोर्स सी बात है बैंक निफ्टी को ज़्यादा चोट मिलनी चाहिए थी, लेकिन ये चीज़ थोड़ी सी नॉर्मल बेस पे चली गई। क्यों? क्योंकि हर एक इंडेक्स अपने आप में चोट पाया है, क्योंकि हर एक इंडेक्स में बैंकिंग स्टॉक्स मौजूद हैं और उन्होंने कमज़ोर किया। निफ्टी सवा दो परसेंट नीचे, पौने तीन परसेंट नीचे, निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी लगभग ढाई परसेंट नीचे, निफ्टी मिड कैप ढाई परसेंट नीचे, निफ्टी बैंक और ढाई परसेंट नीचे क्लोज हुई है निफ्टी फाइनेंशियल सर्विसेज। ठीक, भागने वाले स्टॉक्स में देखिए ब्रिटानिया, यहाँ पर अब हो रहा है ना कंट्रोल, ब्रिटानिया साढ़े तीन परसेंट ऊपर, एसबीआई लाइफ फ्लैट बंद हुआ है। गिरने वाले स्टॉक्स में तो मतलब क्या ही बताएं, टाइटन का रिजल्ट देखिए, महंगा स्टॉक है और पाँच परसेंट गिर गया। बजाज फाइनेंस पाँच परसेंट, हिंडाल्को पाँच percent, Adani ports, Apollo hospital पाँच छः परसेंट गिर गए। ये हो गई निफ्टी की बात। बैंक बैंक निफ्टी का थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए एक भी स्टॉक पॉजिटिव नहीं है, शॉर्ट टर्म की नेगेटिविटी आप यहाँ पर देख सकते हो। H D F C bank तीन परसेंट गिरा, bank of Baroda, IndusInd bank, A U small finance bank, Bandhan bank सब गिरे हैं और सब एक तरफ से गिरे हैं। ठीक है, कोटक महिंद्रा बैंक कम गिरा क्यों, वो तो आप रिजल्ट से उनके समझ ही सकते हो। एस बी आई कार्ड आज चार परसेंट नीचे है, श्री राम ट्रांसपोर्ट साढ़े छः परसेंट नीचे। क्या ही देखेंगे, आज चारों तरफ तबाही है, देखने का मन ही नहीं करता। ऐसे स्टॉक्स गिर जाते हैं, पोर्टफोलियो वाले बहुत सारे स्टॉक्स होते हैं, वो मतलब ऐसा लगता है यार कल तो एकदम मस्त चल रहे थे और आज हमको तकलीफ झेलनी पड़ी। एक स्विंग ट्रेडिंग सेटअप मैंने आपको दिया था, अगर मुझे एग्जैक्टली याद है तो शायद छः हफ्ते पहले, सात हफ्ते पहले, यहाँ पर मैंने आपको कुछ सिखाया था। क्या आपने उसको सीख करके ट्रेड करने की कोशिश की? ज़रा जा करके देखिएगा, मज़ा आएगा आपको। ये न्यूज़ जो मैंने कवर की यही है आज के दिन की सबसे बड़ी न्यूज़ और इसी ने मार्केट को आज दी है डायरेक्शन। कल क्या इसी न्यूज़ पे बाज़ार ट्रेड करेगी? देखिए अब हम फिर से वही ग्लोबल मार्केट से कनेक्ट होना चाहेंगे, लेकिन ये न्यूज़ का जो इफेक्ट होना था वो हो चुका। लॉन्ग रन के लिए ये न्यूज़ महंगाई के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छी है, बाज़ार के पॉइंट ऑफ व्यू से फ्लैट है, फ्लैट तो नेगेटिव नहीं कहूँगा थोड़े से लॉन्ग रन में, लेकिन आपको इस न्यूज़ से घबरा नहीं जाना है। बाज़ार बहुत चीज़ें झेलती आई है, बाज़ार में बहुत उतार चढ़ाव आते रहते हैं। आपको अपने प्रोसेस पे विश्वास करना है, चाहे आप ट्रेडिंग कर रहे हो, चाहे आप इन्वेस्टिंग कर रहे हो। इन्वेस्टिंग स्टोरी जो भी आपके पास है उसको संभाल करके रखिए, उस पर विश्वास करके पैसे डालते रहिए, स्मार्ट एसआईपी करते रहिए। ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी जो भी आपके पास है, ट्रेडिंग सेटअप जो भी आपने बनाया है, उस पर आपको विश्वास करने की ज़रूरत है। कम से कम बैक टेस्टिंग तो ज़रूर करते रहिए, वहीं से आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा। बाकी गलत सही बाज़ार हर किसी को प्रूव करती रहती है, आज मुझे किया है कल किसी और को करेगी, लेकिन उस गलती में आप बड़ा लॉस मत करो, बस इतना याद रखना। I hope आप समझ गए होंगे। निफ्टी ट्रेडर सेटअप के बारे में जो लोग क्वेरी जानना करते हैं उनको बता दूं कि अभी जो WHATSAPP NUMBER है वो नीचे से हटाया गया, आपको ईमेल करना होता है Nifty India dot in at Gmail dot com पर, और वहाँ पर कुछ आपको जब जवाब देने पड़े तो टेंशन मत लिया कीजिए, क्योंकि वो ज़रूरी होता है, आप ही के लिए है, वो आप ही की भलाई के लिए। अभी इतना ही, जल्दी मिलेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका आभार। आज दिन बुरा गया स्विंग ट्रेडर्स और जो लोग इन्वेस्टिंग करते हैं, खा-, खासकर शॉर्ट टर्म इन्वेस्टिंग, उनके लिए। लेकिन दोस्त, ये जो फैसला RBI ने लिया है हमारी और आपकी रियल लाइफ में भलाई के लिए लिया है, तो थोड़ा सा उस एंगल से भी देखने की कोशिश कीजिएगा। इंट्राडे ट्रेडर्स के लिए काफ़ी कमाल का दिन था, क्योंकि बाज़ार ने एक डायरेक्शन लिया शुरुआती क्षणों में ही, और उस डायरेक्शन पे बाज़ार सारा दिन चलती रही। और जब भी बाज़ार ऐसा करेगी इंट्राडे ट्रेडर्स बड़ा पैसा बनाते हैं। ऑफकोर्स ये बात है, आज उन्हीं का दिन था। अभी आपसे विदा ले रहे हैं, जल्दी मिलेंगे, नमस्कार।